बचपन से ही मैं मस्त रहती थी। हम पांच भाई बहनें थी। मैं तीसरी नंबर पर थी। जब मैं पैदा हुई थी तो मेरे पापा मम्मी को उम्मीद थी कि बेटा होगा। एक भाई हो जाता तो बहनों का ध्यान रख लेता। मम्मी पापा जब इस दुनिया में नहीं रहते तो बहनों की हिफाजत करता। वैसे तो हमारे घर पर बेटा बेटी सब बराबर ही थे, फिर भी खानदान को चलाने के लिए बेटे की ज़रूरत होती है। बेटी की शादी हो जाए तो उनके लिए बहुत ही मुश्किल होता है बार बार माँ बाप के पास आकर उनका ध्यान रखना। जब पहली बार मेरे पापा मम्मी ने मुझे गोद में लिया था तो बेटा कहा था और मेरी दीदी लोग भी मुझे भाई भाई कहकर बुलाती थी। मेरा नाम सुमन रखा था और मेरे शौक बिल्कुल अलग थे, क्योंकि बचपन में मेरे पापा मम्मी मुझे शर्ट पैंट पहनाते थे तो मुझे आदत हो गई थी कि मैं लड़कियों वाले कपड़े नहीं पहनती थी। जब छोटी थी तो टी शर्ट और हाफ पैंट पहनती थी और थोड़ी बड़ी हुई तो जीन्स पहनने लगी। मेरी बहनें लड़कियों जैसे कपड़े पहनती, उनके लंबे लंबे बाल थे और देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती थी। मैं भी देखने में किसी से कम खूबसूरत नहीं थी। मेरी आंखें, मेरा रंग रूप, मेरी लंबाई सब कुछ अच्छी थी। बस मुझे लड़कों की तरह रहना पसंद था। मेरे बॉयज़ कट बाल कटवा लिया था और हर वक्त लड़कों के साथ खेलकूद करती थी। अमित मेरा सबसे अच्छा दोस्त था और मैं उसी के साथ सबसे अधिक वक्त गुजारती थी। मोहल्ले के लड़कों के साथ क्रिकेट खेलती थी। मुझे क्रिकेट खेलने का बहुत शौक था और मैं यही सोचती थी कि एक दिन इंडियन मेंस टीम में खेलूंगी। यह बात सुनकर मेरे दोस्त मेरा मजाक उड़ाते और कहते थे कि तू तो लड़की है। इस पर मैं चिढ़ जाती और कहती, मुझे लड़की मत बोला करो। मैं तो हर वक्त लड़कों की तरह लड़ने को भी तैयार हो जाती थी। शायद मेरे साथ खेलने वाले लड़के यह भूल चुके थे कि मैं एक लड़की हूँ और मुझे एक लड़के की तरह ही ट्रीट करते थे। मेरे मम्मी पापा मुझे कभी भी खेलने से नहीं रोकते थे, पर मेरी बहनों का खेलना तो बहुत पहले ही रुक गया था। मैं ऐसे कपड़े पहनती कि अपने सीने को ढक कर रखती थी और मेरा सीना बिल्कुल फ्लैट लगता था ताकि कोई मुझे लड़की ना समझ ले। और लड़कियां यानी जितनी भी मेरी सहेलियां थी मुझे लड़कों की तरह ही ट्रीट करती और जब मुझे टच करती तो बहुत हंसती थी। कई लड़कियां तो मुझसे अट्रैक्ट भी होती थी। एक ने तो कह ही दिया था कि मुझे तो बहुत पसंद है। इस पर मैंने कह दिया था तो पागल हो गई है क्या, पगली मैं लड़की हूँ। इधर अमित को यह जानने का बहुत मन था आखिर मेरे अंदर क्या है, मतलब मेरे दिल में। कई बार मजाक मजाक में वह मुझे टच करता और पूछता था, तुझे कोई फीलिंग आ रही है क्या? मैं उसके पेट में एक पंच मार देती, कहती बदतमीज लड़का, और हंसने लगती। फिर क्या था, अमित मेरा हाथ पकड़कर मरोड़ देता था। इस समय मैं चिढ़ जाती और घर पर आकर मम्मी से कहती, मम्मी मैं कराटे सीखना चाहती हूँ। मम्मी पापा कहते, अरे तू लड़की है, हाथ पैर टूट जाएंगे। मैं कहती कि लड़कियां जूडो कराटे सीखती है। तो मेरे पापा ने मुझे कराटे क्लास में भर्ती करवा दिया। कराटे सीखने लगी तो अमित से कही, अमित देखना मैं तुमसे ताकतवर बन जाऊंगी। अमित हंसने लगता और कहता, तू पूरी क्रैक है।
आवाज़ में भी भारीपन लाकर मैं बात करती थी, लेकिन जैसे जैसे मैं बड़ी होने लगी, अब मेरी मम्मी को चिंता होने लगी थी। कहने लगी, अब तो जवान हो रही है, लड़कों के साथ मत खेला कर और लड़कियों वाले कपड़े पहना कर। पर मैं तो कभी ब्यूटी पार्लर नहीं जाती थी, बल्कि मर्दों वाले सैलून में जाकर बॉयज़ कट कटवाती थी, जैसे कि अब मेरी यही पहचान बन गई थी। अमित कहता, सुमन अब तो बड़ी हो रही है, कल को तेरी शादी हो जाएगी तो तू भी ऐसे ही कपड़े पहनेगी या यूं ही उछल कूद मचाएगी। इस पर मैं चिढ़ जाती और कहती कि मैं शादी नहीं करने वाली, तुम देख लेना। अमित कहता, हर लड़की एक ना एक दिन शादी करती है, तेरी भी शादी जरूर होगी। दसवीं के एग्ज़ाम के बाद अमित ननिहाल चला गया था क्योंकि उसके पापा गुजर गए थे। बाद में आगे पढ़ाई करने के लिए वह लंदन चला गया था, पर वहाँ से मुझे कॉल किया करता था और मुझसे मेरी सारी खबर लेता रहता था। फिर मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ, जैसे जैसे मैं बड़ी होती गई लड़कों के साथ खेलना बंद हो गया, पर अब भी मैं जीन्स टॉप ही पहनती थी और एक जैकेट लगाकर अपना सीना छुपाती थी। मेरी दीदी की शादी होने वाली थी, ढेर सारे बाराती आ गए थे। बाराती में बहुत सारे हैंडसम लड़के थे, पर किसी भी लड़के की नज़र मुझ पर नहीं थी, बल्कि सब मेरी बहनों के पीछे पड़े हुए थे। दीदी विदा हुई कि मेरी बहनों के भी एक एक करके रिश्ता आने लगा। अब मेरे मम्मी पापा सोचने लगे थे कि सुमन घर पर बैठी हुई है, फिर छोटी बेटियों की शादी कैसे करवाए, लोग क्या कहेंगे। पर मैंने कह दिया, माँ सबकी शादी करवा दो, मैं अभी शादी नहीं करना चाहती, या फिर यूं कह लो मैं कभी भी शादी नहीं करना चाहती। मेरे मम्मी पापा को लगने लगा था कि शायद मेरे अंदर कुछ कमी हो, जिस वजह से मैं लड़कियों की तरह नहीं रहती हूँ। मेरी चारों बहनों की शादी हो गई, लेकिन अब उन लोगों को मेरी शादी की चिंता भी सताने लगी। जान पहचान में वह लोग मेरे लिए रिश्ता ढूंढने लगे, पर दुख की बात यह थी कि मेरा रिश्ता कहीं भी पक्का नहीं हो पा रहा था। जो भी लड़का मेरी तस्वीर देखता मुझे रिजेक्ट कर देता। कुछ तो घर पर भी मुझे देखने को आए थे, पर देखकर ही कह दिया था, इसमें तो लड़कियों वाली खूबसूरती ही नहीं है, यह तो बिल्कुल मर्दाना लगती है, इससे कौन शादी करेगा। मैं यह सारी बातें अमित से फ़ोन पर कहती थी। अमित कहता, तो औरतों जैसे क्यों नहीं रहती? इस पर मैं कहती, मैं ऐसे ही रहना चाहती हूँ। मेरी उम्र बढ़ती जा रही थी और अब घर पर बैठे बैठे मैं परेशान होने लगी थी। तो कॉलेज ख़त्म करने के बाद मैं घर पर एक कोचिंग सेंटर खोल लिया था, जहाँ शाम के बाद बच्चों की भीड़ लगी रहती थी और मैं अच्छे पैसे कमा लेती थी। मुझे पढ़ने पढ़ाने का बहुत शौक था। मेरी माँ कहती, तो स्कूल में जॉब ले ले, पर स्कूल में तो औरतों वाले कपड़े पहनने पड़ते हैं, इस वजह से मैं मम्मी को मना कर देती थी। और अब मैं 28 साल की हो गई थी कि एक जगह मेरी शादी फिक्स हो गई। यूँ बार बार लड़कों से रिजेक्शन से मैं बहुत परेशान हो गई थी। आखिरकार जो लड़का मुझसे शादी को तैयार हुआ था वह तलाकशुदा था और मुझसे दस साल बड़ा था। मेरे मम्मी पापा ने काफ़ी मजबूरी में ही यह रिश्ता तय किया था। उन्हें लगता था कि मेरे अंदर कमी है, जिस वजह से लड़की इतनी उम्र तक घर पर बैठी हुई है। शादी की सारी तैयारी हो चुकी थी। मेरे दोस्त अमित ने कॉल किया तो मैंने उससे कह दिया था कि मेरी शादी तय हो गई है और तुझे आना पड़ेगा, और उसे इनविटेशन कार्ड भी भेज दिया था। मैं भी काफ़ी खुश थी क्योंकि मैं भी काफ़ी अकेली हो गई थी। मेरे सारे दोस्त जो कि लड़के ही थे सब अपने अपने काम में बिजी हो गए थे और इस शहर में एक मैं ही बच गई थी। बस एक अमित ही था जो मुझसे कांटेक्ट रखता था और बाकी टाइम यही फैमिली के साथ और बच्चों को पढ़ाते हुए निकल जाता था। मेरी बहनों के तो बच्चे भी हो गए थे और मेरी दीदी और बहन मेरी शादी में आ चुके थे और सारे रिश्तेदार भी आ चुके थे। मेरे होने वाले पति अजय ने मुझे कई बार कॉल किया था और मुझसे कहा था कि शादी के बाद तो तुम्हें औरतों जैसा ही रहना पड़ेगा। इस बात से मैं काफ़ी फिक्रमंद तो थी, पर मुझे पता है कि मुझे अपने आप को बदलना पड़ेगा। मैं अपने बाल थोड़े ही बढ़ाए थे और मेरी माँ शादी के लिए एक खूबसूरत सा लहंगा लेकर आई थी। उस लहंगे को पहनकर मैं अपने आप को पहचान नहीं पा रही थी। मुझे बहुत ही अजीब सा लग रहा था। मैंने कहा, माँ, मैं यह कपड़े पहनकर शादी नहीं कर सकती, मुझे बहुत अजीब महसूस हो रहा है। पर अब मेरी माँ गुस्सा करने लगी, कहने लगी, अब मर्दों वाले कपड़े पहनना छोड़ दे। मैं काफ़ी उदास हो गई थी। जब शादी के मंडप में मेरी शादी होने जा ही रही थी, तभी अचानक अजय उठ खड़ा हुआ और कहने लगा, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता। उसके अचानक ऐसे बोलने से लड़की वालों में शोर मच गया कि आखिर क्या हो गया है। कई लोग कहने लगे, यूं मंडप में ऐसे शादी नहीं तोड़ सकते, यूं तो लड़की कुंवारी रह जाएगी। अजय कहने लगा, सुमन में तो कोई लड़कियों वाली बात ही नहीं है, उसका शरीर बिल्कुल मर्दाना है। मेरी माँ कहने लगी, तुमने तो देख सुनकर ही शादी के लिए हाँ की थी, अब तुम ना कैसे कर सकते हो, सारी तैयारियां हो चुकी हैं और शादी के मंडप में ये रिश्ता कैसे तोड़ सकते हो। आज ज़्यादा हंगामा ना हो इसलिए लड़के और लड़के की फैमिली को लेकर हम कमरे के अंदर आ गए थे। मैं तो बिल्कुल शॉक्ड हो गई थी कि आखिर यहाँ हो क्या रहा है। अब लड़के ने कहा कि सबके सामने मैं कहना नहीं चाहता था और बड़ों के सामने तो ऐसी बात नहीं करना चाहता था, पर मैं एक ऐसी औरत से शादी नहीं करना चाहता हूँ जिसके अंदर औरतों वाली खूबसूरती ना हो, जिसका सीना भरा हुआ ना हो, कि मर्दों की तरह सपाट हो। यह सुनकर तो मैं टूट कर बिखर गई। मेरी आंखों से टप टप आंसू गिरने लगे थे और अंदर इतना ज़्यादा गुस्सा आ गया। मैंने कहा, अभी के अभी यहाँ से निकल जाओ, तुम क्या शादी तोड़ोगे? तुम जैसे घटिया इंसान से मैं अभी इसी वक्त शादी तोड़ती हूँ। अभी चुपचाप निकल जाओ वरना मार मार के यहाँ से निकालूंगी। मेरे मम्मी पापा मेरी इस हरकत से बिल्कुल हैरान रह गए। कहने लगे, बेटी यह क्या कह रही है, तेरी बदनामी हो जाएगी। मैंने कहा, माँ, अजय ने जो कहा है सारी हदें पार कर दी है।
इसके बाद अगर मैं यह बर्दाश्त कर लेना और इससे शादी कर लेना, यह मेरी ज़िंदगी ख़राब कर देगा। ऐसे घटिया सोच वाले लड़के के मुंह में मैं थूकती हूँ, चल निकल अभी के अभी यहाँ से। मैं उस कमरे से बाहर निकल गई और मेहमानों से कह दिया कि बारातियों को धक्के मारकर निकाल दे, शादी खत्म। बाराती वालों की इतना इंसल्ट हुई कि वह लोग वहां से मुंह झुकाकर निकल गए थे और लड़की की तरफ से सारे गेस्ट बहुत ही हैरत भरी निगाहों से हमें देख रहे थे। कई सांत्वना देने के लिए आगे बढ़े थे, लेकिन तभी भीड़ में से एक लड़का सामने आया और कहा, यह शादी खत्म नहीं हुई है, मैं शादी करूंगा सुमन से, अभी इसी मंडप में। उसके कड़कदार आवाज से सभी लोग शॉक्ड रह गए। जब मैं उस लड़के को देखा तो काफी हट्टा-कट्टा और हैंडसम लड़का था, चेहरा काफी जाना पहचाना भी लग रहा था। मैं सोच में पड़ गई कि यह लड़का कौन है और यह सबके सामने मेरा हाथ थामना चाहता है। मेरी फैमिली की और मेरी पहले ही बहुत इंसल्ट हो रखी थी, तो मैं भी सबके सामने कह दिया, ठीक है, मैं तुमसे शादी के लिए तैयार हूँ। यह कहने से पहले मम्मी पापा की तरफ एक बार मैंने देखा था तो उन्होंने हाँ में सिर हिलाया था, जिस वजह से मैंने हाँ करते देर नहीं की। जो दुख का माहौल था वह फिर से खुशी के माहौल में बदल गया और मेरी शादी हो गई। विदाई से पहले मेरी माँ मुझे अपनी बाहों में ले लिया और खूब रो रही थी। कहा, हमने सोचा भी नहीं था ऐसा इतना सब कुछ हो जाएगा तेरी शादी में। मेरी बहनें, उनके ससुराल वाले सब कोई आए हुए थे और इतना सारा तमाशा हो रखा था, पर जिस लड़के ने मुझसे शादी की थी उसने सबसे कह दिया कि मैं सुमन को बहुत अच्छे से रखूंगा और उसकी जिम्मेदारी निभाऊंगा, उसकी किसी भी कमी के लिए उस पर कभी उंगली नहीं उठाऊंगा और हर दुख सुख में उसका साथ दूंगा। उसकी इस बातों से मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मेरे लाचार बाप ने उस लड़के को गले से लगा लिया और कहा, दामाद जी, मेरी बेटी से शादी करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे घर की तरफ से एक होटल का कमरा बुक करके हमारी सुहागरात का इंतजाम किया गया था, क्योंकि लड़के के परिवार में कोई जीवित नहीं था। एक उसकी माँ ही थी जो कुछ साल पहले गुजर गई थी और उसने बताया कि उसके पिता बचपन में ही इस दुनिया से चले गए थे। इस वजह से मेरे पापा ने सारी अरेंजमेंट कर दी थी। अब वह वक्त आ गया था जिसका हर औरत को इंतजार रहता है, पर न जाने क्यों मेरे दिल में डर था कि मेरी कमियों के कारण मैं रिजेक्ट होती आई हूँ और अब शादी के बाद मेरा पति मुझे छोड़ दे तो क्या होगा। जब मेरा पति मेरे पास आया तो उसने कहा कि तुम अपने कपड़े बदल लो, मैं जानता हूँ कि तुम इन कपड़ों में अनकंफर्टेबल हो, जैसा कपड़ा पहनने का मन है वैसे ही पहन लो। यह बात सुनकर थोड़ी देर तो मैं उसकी तरफ देखती रही, लेकिन फिर जाकर लड़कों वाले कपड़े पहन के उसके पास आ गई थी और यह सोच रही थी यह लड़का आखिर मुझसे चाहता क्या है, जो मंडप में मुझसे शादी कर ली और अब कह रहा है कि कपड़े बदल लो। मैं डरी सहमी सी उसके पास आ गई तो मेरे पास आ गया, कहने लगा, तुम बहुत सुंदर लग रही हो, वैसे तो औरतों वाले कपड़ों में भी बहुत खूबसूरत लग रही थी।
वह मुझे अपनी बाहों में भर लिया और मुझसे प्यार करने लगा। पहली बार किसी लड़के के स्पर्श से मैं बिल्कुल अपने होशो हवास खोने लगी थी कि तभी उसका हाथ मेरे सीने में चला गया। उसने मेरी टॉप निकाल दी और फिर मेरी साइज देखकर एक झटके से पीछे आ गया और बहुत ही हैरत से मेरी तरफ देखने लगा। अब मेरा चेहरा शर्म से बिल्कुल लाल हो गया। शायद मेरे दिल में एक अनजाना सा डर ऐसा छाया कि मेरा सीना बिल्कुल हल्का सा महसूस होने लगा। बस मैं भगवान से यही प्रार्थना कर रही थी कि ये मुझे छोड़ न दे और बेइज्जती सहने की हिम्मत मुझ में नहीं थी। उसने कहा, तुम कितनी खूबसूरत हो। जैसे ही उसके मुंह से यह शब्द निकला, मेरे आंखों से आंसू बहने लगे। मैं उसकी बाहों से लिपट गई और रोने लगी थी। वह मेरे पीठ में हाथ फेर रहा था और कहा, अब दुख के दिन खत्म हो गए। तुम जैसी खूबसूरत लड़की आज तक मैंने नहीं देखी। तुम्हें पाकर तो मेरे भाग्य ही बदल गए हैं। अजय तो बदकिस्मत लड़का निकला जिसने तुम्हारी खूबसूरती का दीदार किए बिना ही सबके सामने कह दिया कि तुम्हारा सीना सपाट है। यह बात सुनकर तो मुझे एक झटका लगा। वह तो बंद कमरे की बात थी, आखिर इसे कैसे पता लग गया? उसने कहा, ये तो काफ़ी बड़े हैं, फिर इसे छुपाने की क्या ज़रूरत है? एक औरत बनकर तो तुम दूसरी औरत पर कयामत ढा सकती हो। मैं चुप से उसकी बातें को सुन रही थी। फिर उसने कहा, पर मैं तुमसे इस वजह से शादी नहीं की कि तुम दिखती कैसे हो या मंडप में तुम्हारी शादी टूट गई थी, कोई दया करके मैं तुमसे शादी नहीं की। मैंने तुमसे शादी इसलिए की क्योंकि मैं तुमसे बहुत पहले से प्यार करता हूँ। अब मैंने अपना मुंह खोला। मैंने कहा, बहुत पहले से? उसने कहा, मैं मोटू से पतलू हो गया हूँ तो तुम मुझे पहचान नहीं पाई। मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि यह है कौन, चेहरा तो जाना पहचाना था। तो उसने कहा, मैं अमित हूँ। यह सुनकर मैं बिल्कुल चौंक उठी थी क्योंकि मैंने उसे बहुत छोटे में देखा था जब वो मोटा हुआ करता था। मैंने कहा, अमित यार, तुमने यह बात पहले क्यों नहीं कहा? शादी की दौड़ भाग में मैं तुमसे तुम्हारा नाम तक नहीं पूछा, या फिर मैं पूछने की हालत में ही नहीं थी। मैंने सोचा नहीं था कि इतनी बेइज्जती सहनी पड़ेगी। उसने कहा, अगर मैं बोल देता तो शायद तुम शादी के लिए ना कर देती और यही कहती, अमित तुम तो मेरे दोस्त हो, मैं तुम्हें पति के रूप में कैसे मान लूं? मैं अमित की बाहों से लिपट गई। इस वक्त शायद मुझे अपने दोस्त की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। मेरे अंदर कोई भी कमी नहीं थी, बस यही कमी थी कि मैं मर्दों जैसा रहना चाहती थी, जिस वजह से मुझे अजय ने रिजेक्ट कर दिया था। ऐसी कोई भी बात मेरे अंदर नहीं थी, बस मर्द बनने के लिए मैं ऐसा करती थी। मैं यही सोचने लगी थी कि शादी के लिए सबसे ज़रूरी क्या होता है, एक औरत की बाहरी खूबसूरती या उसके मन की खूबसूरत होना। पर अमित ने मुझे उसका जवाब दे दिया था। मैं खुशी-खुशी अपने मम्मी पापा को फ़ोन करके सारी बातें बता दी। मेरे घर वाले बहुत खुश हो गए थे और मुझे ढेर सारे आशीर्वाद दिया, जिनके आशीर्वाद से मैं और अमित सारी ज़िंदगी बहुत अच्छे से बिताई। दोस्तों, अगर कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। धन्यवाद।